जय श्री राम। दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं कि आ, हमने एक सीरीज चालू की हुई है जिसमें आप लोग अपने जो प्रश्न हैं ज्योतिष संबंधित वो कमेंट सेक्शन में पूछते हैं और उनका जवाब हम अपनी अल्पमति के अनुसार देने का प्रयास करते हैं। ऐसा ही एक प्रश्न अभी रिसेंटली आया, आ, प्रश्न पूछा है डीवी ने और उन्होंने कहा कि जब बुरे भावों की बात आती है तो तीन छः आठ बारह भाव को लिया जाता है, लेकिन थर्ड भाव में क्या बुरा है? कुछ भी तो लाइफ में बिना मेहनत के नहीं मिलता, फिर उसमें बैठे ग्रह के रत्न क्यों नहीं पहनाए जाते लोगों को? देखिए डीवी, रत्नों की बात अभी थोड़ी देर बाद में करेंगे, पहले आपका जो ये सवाल है कि तीसरा भाव क्यों बुरा है इसके बारे में जान लेते हैं। देखिए, तीसरा भाव बुरा नहीं है, या यूँ कहूँ कुंडली का कोई भी भाव बुरा नहीं है। ये निर्भर करता है कि आप जब अपनी पत्रिका किसी व्यक्ति को दिखा रहे हैं, किसी ज्योतिष को दिखा रहे हैं, तो वो ज्योतिषी आ, के सामने जो आपने प्रश्न रखा वो किस भाव से संबंधित है। उदाहरण के लिए खिलाड़ी के लिए तीसरा भाव बहुत आवश्यक है, एक सेल्स पर्सन के लिए, एक मार्केटिंग में जो बैठा व्यक्ति है उसके लिए तीसरा भाव बहुत जरूरी है, एक संगीतकार के लिए तीसरा भाव बहुत जरूरी है, इसी तरह एक्टर के लिए भी तीसरा भाव बहुत जरूरी है, लेखक के लिए तीसरा भाव बहुत जरूरी है। तो हम ये नहीं कह सकते कि तीसरा भाव खराब है, और इसी तरह छठे को भी खराब नहीं कह सकते। जो हम दुस्थान कहते हैं, मैं जानता हूं दुस्थान का मतलब क्या है, लेकिन दुस्थान बताते वक्त आपकी उस स्पेसिफिक क्वेश्चन को नहीं लिया जाता जिस जो जो परेशानी की वजह से आप आए होते हैं। वहां पे एक जनरल टेंडेंसी बताई गई है कि तीन छह आठ बारह भावों में जाओगे तो जीवन में आ, उतनी तरक्की प्राप्त करने में बाधा आएगी जितना आप डिजर्व करते हो, उसके लिए एक्स्ट्रा एफर्ट करने पड़ेंगे। और यहाँ एक बात और बता दूं कि केवल उन भावों में बैठने से ही कुंडली खराब हो जाएगी या उन भावों में बैठने से ही उन ग्रहों को you know उन ग्रहों का अच्छा परिणाम नहीं मिलेगा, हम ऐसा नहीं कह सकते। भाव के आधार पर षडबल में एक बल होता है जिसे भाव बल कहते हैं, केंद्रादि बल भी कहा जाता है। जिन्होंने स्थान बल कभी निकाला हो तो उन्हें पता होगा इस बारे में। तो आ, वो केवल एक भाग है, उसके अलावा ये भी देखा जाता है कि उस ग्रह के साथ वहाँ और कौन से ग्रह बैठे हैं, वहाँ राशि कौन सी है, राशि के तत्व ग्रह के तत्व से मेल खाते हैं कि नहीं। इन सब चीजों के बाद डिसाइड किया जाता है कि वो तीसरे, छठे, आठवें या बारहवें में बैठकर किस प्रकार का परिणाम देगा। अभी हमने तीसरे भाव की बात करी, इसी तरह अगर छठे भाव की भी बात करें तो अगर आप कंपटीशन के लिए तैयारी कर रहे हैं, आप चार्टर्ड अकाउंटेंट बनना चाहते हैं, आप आईआईटी क्रैक करना चाहते हैं, तो सिक्स्थ हाउस अपनी एक अलग ही सिग्निफिकेशन रखता है।
इसी प्रकार जुडिशरी के एग्ज़ाम के लिए अगर आप ट्राई कर रहे हैं और you know जज जज या उससे संबंधित किसी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो भी छठा घर बहुत इंपॉर्टेंट है। चिकित्सक के लिए छठा घर बहुत इंपॉर्टेंट है। लॉयर के लिए, जैसे मैंने थोड़ी देर पहले कहा, न्यायपालिका के लिए छठा घर बहुत महत्वपूर्ण है। इसी प्रकार जो अष्टम भाव जिसे बहुत बुरा कहा गया है, अगर कोई व्यक्ति पैतृक संपत्ति का सवाल पूछता है तो यही घर हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट और शुभ हो जाता है। Same case for twelfth house. बारहवां घर नो डाउट खर्चों का है, बंधन का है, जेल का है, हॉस्पिटलाइजेशन का है, लेकिन एट द सेम टाइम वो विदेश का भी है। और हुआ क्या कि पहले जब ये किताबें लिखी गई उस समय विदेश में जाना एक नेगेटिव आइडिया होता था, जिसका अपने देश में कुछ नहीं हो पा रहा वो विदेश जाता था। पहले देश निकाला दिया जाता था, जिसे एग्जाइल भी कहते हैं। तो पहले अधिकतर लोग अपने जन्म स्थान से दूर इसलिए जाते थे क्योंकि उनको अपने जन्म स्थान पर कोई काम नहीं मिल रहा, तो इसलिए विदेश भाव को तब उस समय बुरा माना गया। लेकिन आज आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं कि लोग कनाडा की पीआर के लिए ट्राई कर रहे हैं, यूएस जाना चाहते हैं, ऑस्ट्रेलिया जाना चाहते हैं, गल्फ कंट्री में सेट होना चाहते हैं। तो इन सब जगह पे जाने की अगर आपकी इच्छा है या आप वहाँ जाना सेटल होना चाहते हैं, तो यही बारहवां घर बहुत महत्वपूर्ण है। वहाँ पर इसके ऊपर शुभ प्रभाव क्या पड़ रहा है वो देखा जाता है। तो ये कहना कि ये घर खराब है, ऐसा बिल्कुल नहीं हो सकता, बिल्कुल नहीं कहना चाहिए। और इसी प्रकार इसका उल्टा भी साइड हमें देखनी चाहिए कि केंद्र त्रिकोण सदैव शुभ नहीं होते। आपके प्रश्न पर निर्भर करता है कि वो घर अच्छे हैं या बुरे। उदाहरण के लिए स्ट्रॉन्ग फोर्थ हाउस आपको विदेश जाने में बाधा डालता है। स्ट्रॉन्ग फोर्थ हाउस आपके करियर भाव से सप्तम होने के कारण कहीं ना कहीं आपके करियर में भी आप, आप में आलस्य प्रमाद बढ़ाकर आपके कार्यक्षेत्र की हानि करता है। त्रिकोण भाव की भी ऐसी अपनी अलग-अलग कहानियाँ हैं। तो ये कहना कि ये भाव शुभ है अशुभ हम नहीं कह सकते, और हमें बेसिकली इस बात का ध्यान देना होता है कि व्यक्ति का प्रश्न क्या है, वो जानना किस बारे में चाहता है। उसके बाद आपने प्रश्न की, प्रश्न किया था कि रत्न तीसरे भाव में बैठे ग्रह के रत्न क्यों नहीं पहनने चाहिए, किसने कहा नहीं पहनने चाहिए? आ, जिन्होंने भी कहा, मैं कहूँगा अगर वो आ, कोई आ, साक्ष्य या यूँ कहूँ कि किसी क्लासिकल बुक के बारे में बताया जिसमें ये लिखा है, तो हमें भी ज़रूर बताइएगा, हमारा भी ज्ञानवर्धन होगा कि ऐसी कोई चीज़ अगर हमें पढ़ने को मिलती है तो। तीसरे भाव में बैठे ग्रह को के रत्न नहीं पहनने चाहिए, ऐसा एटलीस्ट मैंने कहीं नहीं पढ़ा। और जब रत्न की बात आती है तो रत्न केवल लग्न के आधार पर नहीं, चंद्र राशि के आधार पर, नवांश के आधार पर, दशा के आधार पर और ग्रहों की स्थिति के आधार पर पहने जाते हैं।
तो इस वजह से ये एक कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस है। ये बहुत सिंपल नहीं है कि लग्न देखा आपने कि कुंभ लगन है तो सभी को नीलम पहना दिया जाए, या किसी व्यक्ति का धनु लगन है तो सभी को फिर पुखराज पहना दिया जाए, ऐसा नहीं हो सकता। आपको देखना होगा पत्रिका में वो ग्रह कहाँ बैठा है, किन भावों की वृद्धि कर रहा है, जातक का व्यवसाय क्या है, ये भी बहुत मैटर करता है कि किस व्यक्ति को क्या आप कौन सा रत्न पहना रहे हैं। एक गलती मुझसे ऐसी हुई थी, आ, यदि मैं आपको बताऊं, एक पत्रिका आई थी और पत्रिका में उस कुंडली में मैंने जितने फैक्टर मैं देख सकता था अपनी अल्पमति के अनुसार मैंने देखे और उसके अनुसार मैंने उन्हें माणिक्य रिकमेंड कर दिया। माणिक्य रिकमेंड किया, उन्होंने पहना भी और तीन चार महीने बाद वो जब दोबारा मुझे मिले तो उनके हाथ में वो माणिक्य नहीं था। तो आ, मैंने पूछा, क्योंकि पहनाया मेरे द्वारा गया था, कि इन्होंने क्यों उतार दिया? तो वो बोले सर रहने दीजिए। मैंने कहा, फिर भी पूछा कि क्यों आपने क्यों उतारा, कोई कारण तो होगा बताइए। कह रहे बहुत नुकसान हुआ। तो आ, मुझे अपने पर आ, क्या कहूँ ग्लानि आई कि भाई मैंने इस व्यक्ति को पहनाया था और इस व्यक्ति का काम बनने की बजाय और बिगड़ गया, जबकि मेरी स्टडीज के स्टडी ये बता रही थी कि उसको सूट करना चाहिए। तो मैंने उससे पूछा, मैंने कहा क्या हुआ, पहनने के बाद कहाँ नुकसान हुआ, आ, करियर में कोई प्रॉब्लम आई? तो जातक ने मना कर दिया, नहीं नहीं कोई परेशानी नहीं थी, सब कुछ अच्छा चल रहा है। पारिवारिक जीवन में कोई परेशानी आई, जब उससे ये पूछा गया तो उसने उसमें भी मना कर दिया। सेहत का पूछा गया तो उसमें भी उसने मना कर दिया कि उसमें भी मुझे कोई परेशानी नहीं आई। तो ताज्जुब ये हुआ कि फिर परेशानी आई कहाँ, जब इसने रत्न पहना और उसके बाद उतार भी दिया तो कुछ तो दिक्कत हुई होगी। तो उसने मुझे बाद में बताया आ, कि भाई मैं जुआ खेलने की मुझे आदत है, आ, जुआरी थे वो, और कहने लगे कि, और लीगल सोशलाइज जुआ भी नहीं, जो इलीगल तरीके से खेला जाता है उस तरह के किसी काम में वो लिप्त थे। तो उन्होंने बताया कि उस काम में मुझे भारी नुकसान हुआ। आप सोचिएगा, रूबी एक ऐसा रत्न है जो सूर्य से जुड़ा हुआ माना जाता है और आ, सूर्य उन कार्यों को प्रदर्शित करता है जो कार्य प्रकाश में किए जाते हैं। वो प्रकाश पुंज है सूर्य। तो यदि आप कोई ऐसे कार्य में लिप्त है जो कि आप समाज से छुप कर कर रहे हैं और आपने हाथ में रूबी पहना हुआ है, तो जहां तक मेरी समझ है वो आपको ज्यादा सूट नहीं करेगा, क्योंकि आपके कर्म और आपका उपाय ये दोनों एक दूसरे के साथ नहीं जाते। तो इस वजह से ये देखना जरूरी हो जाता है कि आप रत्न किसका पहना रहे हैं और क्यों पहना रहे हैं और कुंडली में कहाँ बैठा है, कार्य क्षेत्र क्या है। बहुत फैक्टर है जिनको देखने के बाद ये डिसाइड किया जाता है।
आशा करता हूँ डीवी आपके इस पॉइंट का, आपके इस प्रश्न का उत्तर मैं दे पाया हूँ जितनी मेरी समझ है। यदि आप लोगों को ये श्रृंखला पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। ज्योतिष संबंधित और सामग्री के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। हमारे नंबर प्रभु कृपा से काफ़ी अच्छे बढ़ रहे हैं। आशा करूंगा ये इसी तरह बढ़ते रहे और हमारा साथ इसी तरह आगे चलता रहे। आपके और भी कोई प्रश्न या सुझाव हो या इस वीडियो पे आपका कोई प्रश्न हो तो हमें अवश्य बताएं। प्रयास रहेगा कि उन प्रश्नों का उत्तर हम आपको दे पाए। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और विषय के साथ। जय श्री राम।